आज बनाएँगे अंडा करी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और एकदम स्वादिष्ट बन करके तैयार हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ना अंडे को आलू के साथ आज बॉईल करेंगे कुकर में। तो आप चाहे तो कढ़ाई में बॉईल कर ले, बट कुकर में रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो जितना भी एग्स आपको लेना है आप ले लीजिए, कुकर में रख लीजिए। इसके बाद क्या करेंगे, इसमें थोड़ा नमक डालेंगे और थोड़ा ही पानी डालेंगे और इस ढक्कन को लगा देंगे और चढ़ा देंगे गैस पे। पहले तो हाई फ्लेम पर एक सीटी आने देना है, इसके बाद लो कर देंगे और दो सीटी लगाएँगे। तो अब हम क्या करेंगे, लहसुन, टमाटर, प्याज को अच्छे से कट कर लिया है। अब कुकर चढ़ाएँगे, कुकर में डालेंगे सरसों का ऑयल, दो लाल मिर्च, जीरा, दो तेज़ पत्ता और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे हम लहसुन जो हमने कट किया था। तो ये पूरा एक लहसुन है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। साथ ही साथ इसमें दो प्याज काट के डाला है, तो प्याज आप एक भी डाल सकते हैं, दो भी डाल सकते हैं। और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। इसके बाद टमाटर डाला है, टमाटर को भी मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे मसाले। जो भी सूखे मसाले आपके पास अवेलेबल हो सारे के सारे डाल देना है। नमक, हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च, धनिया जीरा का पाउडर, मैंने सारे ही मसाले इसमें डाला है। सारे मसाले इसी में डाल दिए हैं, बाद में कुछ ऐड नहीं करना पड़ेगा। तो जितना क्वांटिटी हो उतना से बहुत ही कम, मतलब बहुत ही कम, आधा कप के करीब आपको आ, पानी लेना है, जो जिससे मसाले जले नहीं, और कुकर को बंद कर देना। एकदम लो हीट पर इसे तीन सीटी आने तक पकाएँगे। तो हमारा अंडा जो है ना, अंडा और आलू वो बॉईल हो गया है, इसे हम निकाल लेंगे। तो मैं आपको एक ट्रिक बताऊंगी, जो अंडा आप निकालते हैं ना, तो सबसे पहले निकालते ही ना उसे ठंडे पानी में डाल दीजिए। तो इससे क्या होगा ना, जो छीलने टाइम में ना कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, थोड़ा भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। जैसे आप छीलने के लिए इसे स्टार्ट करोगे उसे तुरंत छिल जाएँगी। एक लेयर होता है पतली सी, जब उसे निकालेंगे ना तो सारे के सारे अंडे ऐसे ही छिल जाते हैं, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही जल्दी। तो आलू और अंडे को छील के तैयार कर लिया है। अब अंडे में ना कट लगा लेंगे। तो ये कट लगाना मतलब ऑप्शनल है, मतलब आप लगा सकते हैं, नहीं भी लगा सकते, बट लगाएंगे ना तो मसाले का फ्लेवर जो है वो अंदर तक जाएगा। और जो आलू है ना उसे मैंने पीसेज में कट कर लिया है। आप हाथ से भी तोड़ कर डाल सकते हैं, बट पीसेज में कट करने से ना अच्छे से फ्राई होती है। तो कढ़ाई चढ़ाएंगे, कढ़ाई में फ्राई करेंगे अंडे को।
इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे कलर के लिए और फ्लेवर के लिए। इस और इसे अच्छे से टॉस करते हुए, इसे चलाते हुए अच्छे से फ्राई करना है, नहीं तो ये जल जाती है। थोड़ी देर भी अगर आप इसे छोड़ेंगे ना तो ये बहुत ही जल्दी जल जाएगी। तो आप इसे चलाते हुए, अलटते पलटते इसे सेक लीजिए, अच्छे से फ्राई कर लीजिए। अब हम अंडे को निकाल लेते हैं। अब इसके बाद ना आलू को फ्राई करेंगे तो जितने आलू थे ना मैंने सारे के सारे आलू डाल दिए हैं। अब इसे फ्राई करने के लिए थोड़ी देर छोड़ देते हैं। आलू को फ्राई होने में टाइम लगता है, तब तक हम कुकर के मसाले देख लेते हैं। तो मसाले जो है ना वो बहुत ही अच्छी तरीके से पक गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं, गल गए हैं। तो जो करची है ना, मैं करची से ऐसे दो मिनट इसे मैश किया है मैंने और मैश करते हुए कुछ इस तरह से हुआ है। और ये मसाले बहुत ही फ्लेवरफुल बन के तैयार हुआ है। जो आलू है ना वो भी एकदम अच्छे से फ्राई हो गया है। आप देख सकते हैं कलर कितना बढ़िया आया है। अब वो कुकर के मसाला जो था ना वो डायरेक्ट ही अब हम इसमें डाल देंगे। तो इससे क्या होगा ना तो मतलब जो मसाले हैं ना वो ऑलरेडी फ्राइड है और आलू है वो भी ऑलरेडी फ्राइड है। तो जो मसाले हैं ना डायरेक्ट डाल दिया है और कुकर में थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से मिक्स किया है और वो उसी पानी को इसमें डाल दिया है। अलग से पानी यूज़ नहीं करना है। और इसके बाद इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें इस ग्रेवी में ना दो तीन बॉयल आने तक मतलब अच्छा बॉयल आने तक इसके बाद जो अंडे थे ना वो अंडे को हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसे ढककर सिर्फ़ दो मिनट हाई फ्लेम पर पकाएँगे और दो मिनट के बाद हम चेक करेंगे जो हमारा ग्रेवी है ना वो एकदम ज़्यादा परफेक्ट बन करके तैयार हुआ है, इतना अच्छा लगता है। और आप चाहें तो इसमें धनिया ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर ऐड कर सकते हैं, बट मैंने ऐड नहीं किया है, ऐसे ही ज़्यादा बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार हुआ था। तो रेसिपी पसंद आए तो ज़रूर से एक लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।